मेरे प्यारे देश वासियों, हम भारत वासियों का स्वभाव होता है कि हम हमेशा नए विचारों के स्वागत के लिए तयार रहते हैं। हम अपनी चीजों से प्रेम करते हैं और नई चीजों को आत्मसाद भी करते हैं। इसी का एक उधान है जपान की तकनीक मियावाकी अगर किसी जगह की मिटी उबजाव नहीं रही हो तो मियावाकी तकनीक उस खेत्र को फिर से हरा भरा करने का बहुत अच्छा तरीका होती है मियावा की जंगल तेजी से फैलते हैं और दो तीन दसक में जैव विविद्रता का केंदर बन जाते हैं अब इसका प्रसार बहुत तेजी से भारत के भी अलग-अलग हिस्वे हो रहा है हमारे हाँ केरला के एक टीचर स्रिमार राफी रामनाज जी ने इस तकनीक से एक इलाके की तस्वीर ही बदल दी दरसल रामनाज जी अपने स्टूडेंट्स को प्रकृती और परियावरन के बारे में घहराई से समझाना चाहते थे इसके लिए उनोंने एक हरबल गार्डन ही बना डाला उनका एक गार्डन अब एक बायो डारोसिटी जोन बन चुका है उनकी इस काम्याबी ने उन्हें और भी प्रेणा दी इसके बाद राफी जी ने मियावा की तकनीक से एक मिनी फॉरेस्ट यानि छोटा जंगल और इसे नाम दिया विद्यावनम अब इतना खुपसरण नाम तो एक सिक्षक ही रख सकता है विद्यावनम रामनाज्जी के इस विद्यावनम में छोटी सी जगह में 115 वेराइटी के 450 से अधीक पैड लगाए गए उनके स्टूडन्स भी इनके रख रखाव में उनका हाथ बटाते हैं इस खुपसरत जगह को देखने के लिए आसपास के स्कूली बच्चे आमनागरीक काफी भीडू मरती हैं मियावा की जंगलों को किसी भी जगर यहां तक की शहरों में भी आसानी से उगाया जा सकता है कुछ समय पहले ही मैंने गुजरात में केवडिया एकता नगर में मियावा की फोरेस्ट का उदगाटन किया था कच में भी 2001 के भूकम्प में मारे गए लोगों की याद में मियावा की पद्धती से स्मृतिवन बनाया गया है कच्च जैसी जगह पर इसका सफन होना ये बताता है कि मुश्किल से मुश्किल प्राक्रूतिक परिवेश में भी ये तकनिक कितनी प्रभावी है इसी तरह अंबाजी और पावागड में भी मियावा की मैथड से पवदे लगाए गए है मुझे पता चला है कि लखनों के अलीगंज में भी एक मियावा की उद्ध्यान तयार किया जा रहा है पिछले चार साल में मुंबई और उसके हासपास के इलाकों में ऐसे साड़ से ज़्यादा जंगलों पर काम किया गया है अब तो ये टेकनिक पूरी दुनिया में पसंद की जा रही है सिंगापूर, पैरिस, आस्ट्रेलिया, मलेसिया जैसे कितने ही देशों में इसका बड़े पैमाने पर उप्योग हो रहा है मैं देश वास्यों से, खासकर शहरों में रहने वाले लोगों से आगर करूँगा कि वे मियावा की पद्दल्ती के बारे में जरूर जानने का प्रयास करें इसके जरिये आप अपनी धर्ती और प्रक्रिती को हराब, भराव और स्वच्छ बनाने में अमुल्ले योगदान दे सकते हैं